This video is present to you by LogN Academy, and it's referencing Mathematics Syllabus D, and it covers Chapter 10, Ratio, Rate and Speed.
Exercise 10F शुरू करने से पहले हम 12 आवर और 24 आवर क्लॉक को देखेंगे। जैसे कि हम जानते हैं कि क्लॉक्स यूज़ होती हैं टाइम को रिकॉर्ड करने के लिए। बिल्कुल इसी तरीके से 12 आवर और 24 आवर क्लॉक दोनों का एक ही इस्तेमाल है, यानी कि हम दोनों क्लॉक्स को या दोनों आवर क्लॉक को इस्तेमाल करते हैं अपने दिन का या अपने पूरे दिन का टाइम रिकॉर्ड करने के लिए, रात से लेकर दिन तक और दिन से लेकर दोबारा रात तक। लेकिन इन दोनों में क्या फ़र्क है, इन दोनों को हम किस तरह से मैथमेटिक्स में रिप्रेजेंट करते हैं और आगे हम अपनी क्वेश्चंस में किस तरह से इनको इस्तेमाल करेंगे, आइए इसे देखते हैं। सबसे पहले मैं आपको ये बताती चलूँ कि एक टर्मिनोलॉजी हम इस्तेमाल करते हैं और वो होती है कुछ इस तरह से, A M and P M. A M क्या चीज़ है? ए एम एक लैटिन वर्ड है, एक एब्रीविएशन है एक लैटिन वर्ड एंटी मेरिडियम का, और पी एम एक्रोनियम है या एक एब्रीविएटेड फॉर्म है पोस्ट मेरिडियम की। इनके मतलब क्या है? एंटी मेरिडियम के मतलब है बिफोर मिड डे और पोस्ट मेरिडियम के मतलब है आफ्टर मिड डे। एम हमारे पास एक एब्रीविएशन होती है जो हम अक्सर टाइमिंग के साथ इस्तेमाल करते हैं, जो आपने जगह जगह देखा होगा। फॉर एग्जांपल 12 AM, 7 AM या 6 PM, 4 PM। तो ये मैंने आपको यहाँ ये बताया है कि ये AM किस चीज़ की एब्रीविएशन है, एंटी मेरिडियम की, और ये PM एब्रीविएशन है पोस्ट मेरिडियम की, और जिनके मीनिंग है before mid day and after mid day. अब ये मिड डे क्या चीज़ है? जब हम बात करते हैं 12 ओ क्लॉक ए एम से लेकर 11:59 ए एम तक, यानी कि रात 12 बजे से लेकर दिन के 11:59 मिनट्स तक, 11 आवर 59 मिनट्स तक, तो उस वक्त हमारे पास ये पूरा टाइम बिफोर मिड डे कहलाता है। यानी ये कि रात 12 बजे से लेकर दिन के 12 बजे से पहले पहले यानी कि 11:59 तक का जो टाइम होता है वो हमारे पास ए एम में कैलकुलेट होता है। मिड डे हमारे पास 12 ओ क्लॉक को कहा जाता है। 12 o'clock, mid day means 12 o'clock P M। मैं भी आपको ये क्लॉक भी ड्रॉ करके बताती हूँ। 12 पी एम से लेकर 11:59 पी एम यानी कि दिन के 12 बजे से लेकर रात के 12 बजे से पहले पहले 11:59 तक का जो टाइम होता है वो हमारे पास पीएम में कैलकुलेट होता है। अगर हम क्लॉक में बात करें, यह हमारे पास क्लॉक होती है कुछ इस तरह से। जो क्लॉक हम नॉर्मली अपने घरों में देखते हैं वो हमारे पास 12 आवर क्लॉक होती है। मिड डे बेसिकली मीन्स होते हैं दिन के 12 बजे को कहा जाता है मिड डे। दिन के 12 बजे को मिड डे कहा जाता है और रात के 12 बजे को मिड नाइट कहा जाता है। ठीक है, ये जो क्लॉक है हमारे पास, ये हमारे पास 12 आवर क्लॉक होती है। अगर आप 24 आवर क्लॉक को देखना चाहते हैं तो 24 आवर क्लॉक आपको अक्सर सेल फोन्स में मिलेंगी। सेल फोन्स में जो क्लॉक हम यूज़ करते हैं या जो क्लॉक यूज़ की जाती है एप्लीकेशंस में, वो ट्वेल्व 24 आवर क्लॉक होती है। अब जैसे कि हम ये जान चुके हैं कि मिड डे हमारे पास दोपहर के 12 बजे को कहते हैं, यानी कि 12 पीएम, और मिडनाइट कहा जाता है रात के 12 बजे को। एएम कब शुरू होता है? रात 12 बजे से। पीएम कब शुरू होता है? दोपहर के 12 बजे से।